Hello फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं फिर से कुछ अलग सेटअप के साथ अब कोशिश करूंगा, जो कि हाँ मैं बार बार कहता हूं, लेकिन इस बार वो कहते हैं ना कि ढंग की प्रिपरेशन के साथ मैं फिर से रिटर्न करते हुए अब वही फिंगर क्रॉस वाला प्रॉमिस नहीं बल्कि सच्चा प्रॉमिस कर रहा हूं कि चैनल पर ऐसे ही अप टू डेट रहेंगे। बाकी खैर अब वो सारी बातें जब भी कोई वीडियोस बनाऊंगा नया ना तो बीच बीच में थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करता रहूंगा, क्योंकि सीधे टॉपिक की बात की जाए इन सारी चीजों को छोड़ करके तो हाँ थंबनेल और टाइटल के अकॉर्डिंग मैं बात करने वाला हूँ Super Bowl की और उसमें दिखाए जाने वाले कुछ स्टूडियोज की तरफ से आ रहे TRAILER या फिर कहो टीजर की कंफर्मेशन के बारे में, जिसमें से कुछ रूमर्स भी है, जिन सब पर से वो कहते हैं ना कि पर्दा उठाने का काम मैं करूंगा, ताकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना रहो, या फिर आप वो कहते हैं ना कि वो उम्मीद लगा करके मत रखो कि जो असल में होने वाला नहीं है। नहीं समझे तो चलिए एक्सप्लेन करते हैं, जिसके पहले बनता है इंट्रो। और हाँ मेरी छोटी मोटी सी रिक्वेस्ट भी जो कि है चैनल को Subscribe, video को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो आपको ये बात बहुत ही अच्छी तरीके से पता होगी कि Super Bowl को लेकर बाहर के स्टूडियोज कितनी ज्यादा मेहनत करते हैं अपनी अच्छी से अच्छी फिल्म का एडवर्टाइज करने के लिए, और हाँ उन फिल्मों को भी लेकर, ताकि ऑब्वियसली उनकी फिल्म ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस तक पहुंच पाए। जिन सब में अगर किसी चैम्प कहोगे तो फिलहाल तो डिज्नी कंपनी ही निकल कर आती है, जो कि हर बार Super Bowl में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती है और उन फिल्मों के भी TRAILER दिखाती है जिनकी जरूरत नहीं होती। लेकिन खैर उनसे हटकर कुछ फिल्में ऐसी भी है, खास करके deadpool 3 का नाम आपने सुना होगा, वो भी निकल कर आया है, जिस पर आगे बढ़ने से पहले कुछ वो कहते हैं ना कि दिल तोड़ने वाली बात भी कर लूँ, क्योंकि वार्नर ब्रदर्स को लेकर के आपने ये सोचा होगा कि उनकी तरफ से जब भी फिल्म के Super Bowl के TRAILER रिलीज किए जाएंगे 30 सेकंड के प्रोमो ही होते हैं, तो उन लिस्ट में नाम सीधे सीधे फ्यूरियस यानी कि मैडमैक्स के यूनिवर्स की स्पिन ऑफ आ रही फिल्म जिसका TRAILER ऑलरेडी अवेलेबल है, तो वहीं गॉडजिला एक्स कॉन्ग और ड्यून 2 का भी नाम निकल कर आया था। लेकिन उन सब के बीच दो फिल्मों की हाइप बनी हुई थी, जिनमें से एक अपने इंडिया में जो काफी ज्यादा फेमस हो चुकी है, तो मैं बात कर रहा हूँ जोकर 2 फॉली ड्यूल की। तो वहीं दूसरी फिल्म जेना ऑर्टेगा या फिर कहो टिम बर्टन की डायरेक्ट की गई पुरानी कास्ट जो कुछ रिटर्न आ रही है बीटल जूस बीटल जूस या फिर कहो बीटल जूस 2 की, जो फिल्म हाँ मुझे पता है कि इंडिया में उतनी भी ज्यादा फेमस नहीं है, लेकिन हम जैसी ऑडियंस इस फिल्म के पहले पार्ट से खुद को काफी ज्यादा कनेक्ट करते हैं। माइकल कीटन नहीं देखी तो हाईली रिकमेंड, जो कि हाँ मेरी नजर में एक अंडररेटेड जेम्स भी माना जाता है। लेकिन खैर तो आपकी उन्हीं उम्मीदों को तोड़ते हुए ये बता दूं कि वार्नर ब्रदर्स की तरफ से अपनी किसी भी फिल्म का प्रेजेंटेशन फिलहाल तो Super Bowl में नहीं किया जा रहा, यानी उनकी तरफ से Super Bowl के सारे प्रमोशन के पैसे पूरी तरीके से बचाए जा रहे हैं, क्योंकि अगले साल उन्हें जेम्स गन का धमाल कमाल भी करना है, जिसकी अनाउंसमेंट हमें अभी के लिए तो कुछ रूमर है कि कॉमिकॉन के इवेंट में सुनने मिलेगी, लेकिन हाँ कंफर्मेशन डिज्नी की है, जो कि अपने पूरे पैनल के साथ कॉमिकॉन के इवेंट में इस साल में धमाल मचाने वाले हैं। लेकिन अभी के लिए तो उन्हें भी वो कहते हैं ना कि काफी हार्ड कमबैक की जरूरत है। अगेन deadpool 3 film इस साल यही आएगी, बाकी कुछ सीरीज भी जिनसे हटकर अब बात की जाए सोनी वालों की, तो सोनी पिक्चर्स की तरफ से भी गोस्ट बस्टर फ्रोजन एम्पायर या फिर कहूँ 2, गारफील्ड, मैडम वेब जो कि ऑलरेडी फ्लॉप होने वाली है, इसके अलावा क्रेवन द हंटर, वेनम 3, इन फिल्मों की भी टीजर की उम्मीद लगाई गई थी, लेकिन वो भी सोनी वालों ने पूरी तरीके से छीनते हुए ये बता दिया कि वो भी अपने पैसे इस Super Bowl में बिल्कुल भी नहीं लगाने वाले। और हाँ ऐसे ही दो स्टूडियो नेटफ्लिक्स और प्राइम वीडियो भी है जो अपने किसी भी कंटेंट को Super Bowl में जाकर के प्रमोट नहीं करेगी, क्योंकि already Avatar the last Airbender की हाइप बन चुकी है और छोटे छोटे टीजर रिलीज कर कर वो लोग अपने प्रमोशन को अच्छी तरीके से राइट ऑन ट्रैक चला रहे हैं। पता नहीं इंडिया के प्रमोशन में उन्हें क्या हुआ पड़ा है, जो कि वो इस सीरीज को उस लेवल पर जाकर के प्रमोट ही नहीं कर रहे, जबकि हाँ उसकी भी फैन फॉलोइंग इंडिया में अच्छी सी है, जिसे मुझे लगता है कि नेक्स्ट लेवल ले जाने के लिए उन्हें इसके TRAILER को और भी अच्छे से प्रमोट करना चाहिए था, क्योंकि नो डाउट TRAILER मुझे लगता है कि वन पीस के लाइव एक्शन को पूरी तरीके से पछाड़ते हुए आगे आ जाएगा। अगेन प्रेजेंटेशन TRAILER और टीजर से काफी ज्यादा अच्छी थी, इसलिए कह रहा हूँ। जिसके बाद बात कीजिए यूनिवर्सल स्टूडियो की, तो उनके साथ वो कहते हैं ना कि प्रैंक हो गया, प्रैंक हो गया जी वाला हिसाब है। जिसके अगर रीजन की बात करूँ तो उनके कुछ टीजर TRAILER जो Super Bowl के लिए बनाए गए थे, यानी कि सरप्राइजेस वो पहले ही लीक हो गए थे, इसलिए उन्होंने अपना ही दिमाग लगाते हुए कुंफू पांडा और डिस्पिकेबल मी फोर फिल्म के टीजर के साथ साथ TRAILER को ऐसे ही रिलीज कर दिया, जो कि आप देख सकते हो ऑनलाइन अवेलेबल है। कमेंट करके बताना TRAILER अच्छा लगा भी था या नहीं। लेकिन हाँ, इसके अलावा ट्विस्टर्स करके जो फिल्म आने वाली है, पुरानी कल्ट क्लासिक का सीक्वल होगा या फिर कहो कुछ कास्ट एंड क्रू की कंफर्मेशन के अकॉर्डिंग उसी यूनिवर्स में चल रही एक और स्टोरी को आगे कंटिन्यू करेगी, जिसके लिए हाँ मैं पर्सनली काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि पहला पार्ट मेरे लिए काफी ज्यादा अच्छा माना जाता है। और फिर इसके बाद बात की जाए पैरामाउंट स्टूडियो की, तो वो भी अपने कंटेंट को लेकर के पूरी तरीके से प्रिपेयर हो चुके हैं, क्योंकि ऑलरेडी उनकी तरफ से छोटे मोटे टी Super Bowl के दिए जा रहे हैं। इसमें उन्होंने कुछ रूमर के अकॉर्डिंग रेयान रेनल्ड्स की एक्ट की गई फिल्म, जिसको डायरेक्ट कर चुके हैं जॉन स्कारेंस की, तो मैं बात कर रहा हूँ इफ की, जिसका TRAILER आपको मिल सकता है। बाकी हो सकता है कि Super Bowl की उनकी प्रिपरेशन भी हो चुकी है इसी फिल्म के TRAILER को लेकर के, जिसे वो लोग शायद Super Bowl में दिखाएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली वहां की फैन और इन एक्टर्स की फैन फॉलोइंग तगड़ी है। बाकी कंटेंट भी ठीक ठाक सा है, जो कि अपने पहले टीजर से उस तरीके का इंपैक्ट नहीं छोड़ पाया है, और हो सकता है कि वो लोग वो कहते हैं ना कि नॉस्टैल्जिया हिट करवाते हुए Super Bowl में कुछ कमाल कर जाए। जिसके बाद उनकी स्पंज बॉब की आई हुई फिल्म सेविंग बिकनी बॉटम, जो कि पहले Twitter पर लीक हो गई थी, तो उससे भी रिलेटेड कुछ सरप्राइजेस उन लोगों ने रखा हुआ है। हालांकि फिल्म लीक हो गई थी तो सरप्राइजेस किस बात का वो मुझे नहीं पता, लेकिन खैर इससे हटकर सोनिक के यूनिवर्स की जो थर्ड पार्ट की अनाउंसमेंट हुई है जिम कैरी के रिटर्न के साथ, उससे भी रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज हमें दिखाया जाएगा, या फिर कहूँ नकल्स की जो स्पिन ऑफ सीरीज बनाई गई है, जिसका एनिमेशन स्टाइल और स्टोरी मुझे कुछ खास ज्यादा अच्छी नहीं लग रही, लेकिन इन्हें मिल्किंग के साथ साथ फैंस का दिल भी जीतना है, इसलिए इससे भी रिलेटेड कुछ ना कुछ अपडेट निकल कर आ ही जाएगी। लेकिन हाँ, पैरामाउंट की तरफ से जो स्पिन ऑफ निकल कर आने वाला है a quiet place day one का, उसके लिए आप क्या मैं भी काफी ज्यादा एक्साइटेड ही हूँ, क्योंकि देखना है कि इस यूनिवर्स में जॉन स्कारिंस्की के बाद दूसरे डायरेक्टर और इस कहानी की शुरुआत डे वन से कैसे बताएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली डे वन का जो टाइटल डाला गया है उस हिसाब से ये फिल्म गूंगी तो नहीं, लेकिन काफी ज्यादा बातचीत वाली होगी और एक्टर्स भी अच्छे खासे कास्ट किए गए हैं, तो फिर ऐसे में उस राज पर से भी पूरी डिटेल के साथ पर्दा हटना चाहिए कि असल मायने में ये एलियंस अर्थ पर आने के बाद क्या कर रहे थे और कैसे इन लोगों ने पूरी ह्यूमैनिटी को जो ऑलमोस्ट खत्म करने की कगार पर ले गए हैं वो कैसे किया। और फिर इसके बाद बात कर ले आखिर में डिज्नी की, यानी कि काफी बड़ी कंपनी की, तो वो अपने प्रोडक्ट को लेकर के पूरी तरीके से प्रिपेयर है कि उन्हें Super Bowl में क्या दिखाना है, यानी प्लैनेट्स ऑफ द एप के यूनिवर्स की जो आ रही फिल्म है उससे रिलेटेड भी कुछ अपडेट दी जाएगी। और इसी के साथ साथ इनसाइड आउट का जो सेकंड पार्ट आ रहा है उस पर भी डिज्नी वाले गेम खेलेंगे, पिक्सर का कमबैक करवाते हुए, जो कमबैक फिलहाल तो उनका कब होता है, कभी कुछ फिल्म से बिल्कुल भी नहीं, इसलिए कहूंगा कि सुधर जाओ, अच्छा कंटेंट बनाओ, तभी जाकर के वो कहते हैं ना कि पिक्सर की रिस्पेक्ट हमारे दिल में फिर से जगह बनाने में कामयाब हो जाएगी, जो कि फिलहाल तो नहीं हो रहा। और फिर हाँ, सेकंड लास्ट कंटेंट की बात की जाए तो एलियन की फिल्म बनी है, याद है कि नहीं तो याद दिला रहा हूँ, तो उससे भी रिलेटेड हमें रूमर के तौर पर कुछ ना कुछ टीज मिलेगा ही, जिसे फेड एल्वेजार ने डायरेक्ट किया है, यानी कि उनके विजन की ये फिल्म जिसे उन्होंने काफी हिम्मत करके पुराने क्रिएटर यानी कि रिडली स्कॉट को भी दिखाया और उनकी तरफ से उन्हें सिग्नल ग्रीन का ही देते हुए ये बताया गया कि उन्हें भी फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई है, जबकि रिडली स्कॉट आज की तारीख में एक ऐसे डायरेक्टर है जो आपके फेस पर आपकी बुराई कर देंगे, इसलिए मुझे उनकी ग्रीन लाइट मिलने के बाद इस फिल्म के यूनिवर्स से और भी काफी ज्यादा वो हाँ वही कहते हैं ना कि उम्मीद बढ़ जाती है। और फिर अब बात कर लीजिए आखिर में deadpool 3 film की, तो आपको पता ही होगा कि ब्राजील वेबसाइट वालों ने ये बात लीक कर दी थी कि इस फिल्म के TRAILER को Super Bowl के लिए भी बनाया गया है और साथ ही साथ जब वहां पर रिलीज कर दिया जाएगा तो ऑनलाइन पूरे TRAILER की लेंथ के साथ रिलीज किया जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी केविन फैगी की तरफ से टोपी पहन करके प्रमोशन शुरू कर दिया गया है, जिसके एक आर्टिस्ट ने क्लेम किया कि वो उसकी आर्ट है, जबकि अगर देखा जाए तो उसे डिज्नी ओन करता है और उनकी नजर में मुझे लगता है कि इस फैन की आर्ट नजर में आई होगी, इसलिए उन्होंने अपनी क्रिएटिविटी दिखाते हुए थोड़े बहुत चेंजेस किए हैं, जिसे अगर फैन आर्ट वाला क्लेम कर रहा है तो सॉरी कहूंगा कि वो कुछ नहीं कर सकता। जैसे कि मैंने बताया कि डिज्नी उसे ओन करता है, इसलिए तुम्हारा मैटर किसी भी एंगल से डिज्नी तक तो नहीं पहुंचेगा। लेकिन खैर उससे हटकर डेडपूल की बात की जाए तो सबसे बड़ा क्वेश्चन है इस फिल्म का टाइटल, जिस पर कई लोग अपना दिमाग लगा रहे हैं कि इस फिल्म का टाइटल कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिर से ब्राजीलियन वेबसाइट पर आ जाए तो डेडपूल एंड wolverine या फिर कहूँ डेडपूल एंड friend का नाम सजेस्ट किया गया है, जिन दोनों में से इस फिल्म का कोई भी एक नाम हो सकता है। और अगर ऐसा हुआ तो मैं कहूंगा कि डेडपूल एंड wolverine अगर इस फिल्म का नाम रखा जाए तो काफी ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ऑब्वियसली जितनी ज्यादा फैन फॉलोइंग डेडपूल की है उससे कई ज्यादा wolverine को भी लोग पसंद करते हैं। और हाँ, फिल्म के डायरेक्टर शॉन लेवी ने भी ये बात कंफर्म की थी कि वो भी इस फिल्म के टाइटल को लेकर ठीक हम जैसे ही काफी ज्यादा कंफ्यूज्ड है। और फिर उसके बाद उस ब्राजीलियन वेबसाइट की बात की जाए तो प्रमोशनल Super Bowl के साथ जो हम फैंस को ऑनलाइन दिखाया जाएगा उसकी कुछ डिस्क्रिप्शन भी निकल कर आई थी, जिसमें मैं आपको ऊपरी तौर पर बताऊं तो डेडपूल अपने काम से पूरी तरीके से पक और थक गया है, इसलिए अब वो सीधे ट्रांसफॉर्मर वन फिल्म देखे होगे तो कार सेल करता है, जिस काम में भी उसे बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ, TRAILER की शुरुआत ऐसी ही है, उसके बाद wolverine की एंट्री और फिर इन दोनों की वो कहते हैं ना कि बकचोदी शुरू हो जाएगी और ये लोग सीधे अपनी जर्नी पर निकल जाएंगे, जिसके बाद इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा मल्टीवर्स का पूरा विजन, जिसके बाद मल्टीवर्स के पूरे कॉन्सेप्ट को ईमानदारी से इस बार डिज्नी वाले दिखाएंगे और साथ ही साथ एक्समैन के यूनिवर्स के कई सारे एक्समैन को टीज भी करवाएगी, जिसमें मैंने मोस्टली यही सुना है कि जो ज्यादातर तो चीजें सेट इमेजेस से लीक हुई है उसे ही किसी तौर पर हमें दिखा करके मार्वल वाले ये बता देंगे कि अभी के लिए तो तुम लोगों ने इससे ज्यादा कुछ नया देखा नहीं, यानी कि उनके पास इस फिल्म को लेकर के दिखाने के लिए बहुत नहीं बल्कि काफी कुछ है। और ऊपर से ये फिल्म आने वाले डिज्नी का फ्यूचर भी सेट करेगी और हाँ मार्वल का भी, जिससे कि हम फैंस को आगे इस यूनिवर्स से यानी कि जो करंट सिचुएशन पूरे डिज्नी और मार्वल की चल रही है उम्मीद लगानी भी चाहिए या नहीं। और फिर इसके अलावा आपका जो आर रेटेड का क्वेश्चन है कि क्या ये फिल्म आर रेटेड के जॉनर में इस टीजर को उस हिसाब से प्रेजेंट करेगी, तो जी हाँ, जवाब उसका भी पूरी तरीके से क्लियर करते हुए ये बता दिया गया है कि पहले आर रेटेड टीजर रिलीज किया जाएगा, उसके बाद ग्रीन बैंड TRAILER भी, जिस पर अभी के लिए तो ये फिल्म खुद को आर रेटेड के नाम पर ही बेचे तो मेरी नजर में ज्यादा बेटर है, इसलिए मैं उस रूमर पर बिलीव करते हुए आपको उसकी श्योरिटी अभी ही दे रहा हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली इस फिल्म के TRAILER को सभी जगह पर पहुंचा दिया गया है, यानी कि इस फिल्म का टीजर TRAILER जो भी रिलीज होने वाला है वो ऑफिशियली थिएटर्स में भी बाद में जल्दी दिखाया जाएगा, क्योंकि अब इस फिल्म को जितना जल्दी प्रमोट किया जाए उतना खुद मार्वल वालों के लिए अच्छा है, ताकि वो लोग इसी फिल्म के कंधे पर चढ़कर अपने बाकी दूसरे सभी कंटेंट को सपोर्ट कर सके, कि उनके पास इसके अलावा भी और कई सारी चीजें काफी ज्यादा अमेजिंग आने वाली है। हालांकि कुछ जो छोटे मोटे प्रोजेक्ट यानी कि एमसीयू वाले के जो पाप बचे हुए हैं उसे भी वो लोग बीच में पुश करते हुए फिलहाल तो कंटेंट की क्वालिटी पर बहुत ही ज्यादा फोकस रखने वाले हैं, जिसमें उनकी प्रिपरेशन अब हुई है। इसलिए मुझे लगता है कि वो लोग दो हज़ार से पहले खुद का प्रॉपर कमबैक नहीं कर पाएंगे। इसलिए अब भी मैं कहूंगा कि गेंद पूरी तरीके से डीसी वालों के पल्ले में आकर गिर गई है, जिन्होंने जेम्स गन के विजन को देखते हुए गेम से लेकर के पूरे यूनिवर्स टू यानी कि टू एनिमेटेड यूनिवर्स तक की भी गांड मार दी। बाकी deadpool 3 पर आ जाए तो 26 जुलाई को ये फिल्म ऑफिशियली थिएटर में रिलीज होगी। ये बात तो हम सभी को बहुत ही अच्छी तरीके से पता है, इसलिए इस फिल्म के टीजर TRAILER यानी कि हर एक चीज पर हम फैंस की वो कहते हैं ना कि पूरी नजर गड़ी हुई है, जो हमें अपने टीजर की प्रेजेंटेशन के साथ ये बता देगा कि डिज्नी वालों ने अपनी प्रिपरेशन कितनी अच्छी की है। और अगर रीजन की बात करूं तो केविन फैगी के आने के बाद पूरे मार्वल के यूनिवर्स में कहानियों का बहुत ही ज्यादा हेर फेर किया गया है, इसलिए फैंटास्टिक फोर की फिर से बैंड बजी है, जिसके प्रोडक्शन के शुरू होने से पहले ही कहानी की लिखावट को पूरी तरीके से चेंज कर दिया गया है, जिस पर मैं फिर से एक video बना करके आपको अलग से उसकी सारी की सारी डिटेल्स दे दूंगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको टीजर TRAILER की अपडेट इस video के माध्यम से दे रहा था। बाकी अब आप पूरी तरीके से प्रिपेयर रहो क्योंकि Super Bowl संडे को होगा, जिसके अगर इंडिया की टाइमिंग की बात करो तो इंडिया में मंडे लगेगा और सुबह के पांच बजे Super Bowl शुरू हो जाएगा, यानी सात बजे के आसपास या फिर उसके अंदर ही या फिर उसके पहले हमें इस फिल्म की झलक यानी कि इसका TRAILER टीजर दिखा दिया जाएगा। जिन सब पर अब फिर क्या बनती है आपकी राय, जो कि आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। बाकी बैकग्राउंड कैसा लग रहा है वो भी कमेंट में लिखकर बताना, क्योंकि मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द ही ऐसी ही अपडेट के साथ इसी चैनल पर, इसलिए स्टे ट्यून। बाकी अगर चैनल को Subscribe जो कि अगर आप भूल गए हो तो याद दिला रहा हूँ, video को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलूंगा आपको ऐसी ही वीडियोस के साथ इस चैनल पर फिर से अच्छे से बात करते हुए। Till then bye.
You're still here. It's over. Go home.